एक 11 साल के बच्चे ने इंटरनेट से सीखी हैकिंग टिप्स और करने लगा अपने पेरेंट्स को ब्लैकमेल। गाजियाबाद में पांचवीं क्लास में पढ़ने वाले बच्चे ने यूट्यूब से हैकिंग सीखकर अपने पेरेंट्स से 10 करोड़ रुपए का डिमांड करने लगा और पैसे नहीं देने पर माँ बाप को डराने धमकाने लगा कि वो उनके और उनकी सारी फैमिली की पर्सनल तस्वीरों को इंटरनेट पर सर्कुलेट कर देगा। ये मामला तब सामने आया जब पेरेंट्स ने पुलिस में अपने ईमेल अकाउंट हैक करने और सारी पर्सनल तस्वीर से ब्लैकमेल करने की फिरौती से जुड़े फ़ोन कॉल्स आने की शिकायत दर्ज की। पुलिस ने जब इस मामले में इन्वेस्टिगेशन शुरू की तो मालूम हुआ कि सारे आईपी एड्रेस उनके घर के ही हैं। उसके बाद सारे घर वालों से पूछताछ करने लगी। उस वक्त बच्चे ने अपना जुर्म कबूल किया और बताया कि उसने हैकिंग टिप्स यूट्यूब से सीखा है और साथ ही साइबर क्राइम और गिरफ्तारी से बचने के भी सारे रास्ते ऑनलाइन तलाश कर रहा था। ये खबर हम सब के लिए इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आज सारे बच्चों की इंटरनेट पर पढ़ाई चल रही है, इसलिए कड़ी नज़र रखने की ज़रूरत है। मोहतरम नाज़रीन, इस्लाम में वालिदैन और बच्चों के हुकूक़ पर काफ़ी ज़्यादा चर्चा किया गया है और इस रिश्ते को अल्लाह के बाद सबसे अहम बताया गया है। माँ बाप को अपने बच्चों की निगरानी और बच्चों के हुकूक़ का ख़ास ख्याल रखना चाहिए ताकि इस तरह की नौबत या इस तरह की मेंटेलिटी उनके दरमियान ना बढ़ सके।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।